हेलो फ्रेंड वेलकम टो माई चैनल और कैसे आप सोब राप्य हो रहा है करीब गारा वाज गया है और मैं नहाली हूँ और क्या है ना आज भी हमारे घर में महमान आ रहे हैं और सबसे खास महमान आ रहे हैं और मैं बहुत ज़्यादा कूस हो क्योंकि मैं मेरा अपना दी आ ज बढ़ा गाड़ी भी तो पूंचा देते हैं तो इस बाद जैजी का कुछ काम हैं तो फिर मेरे जैजी जो है इस स्टेसें तक छोड़ देंगे और इसी से जो है मेरे भाईया ले लिया आएंगे तो आभी वो लोक आ जाएंगे कुछ देर में और मेरे दी और उनके दो गर्मी का छुट्टी हो गया काली हुआ है लगभग मतलब हाँ 15 तारिक को या कब हुआ मतलब एक दो दिन में गर्मी का छुट्टी जो है पड़े गया स्कूल में तो बाच्चे भी बहुत जदा खूस हो जाता है अपने ना निगार आने के लिए तो फ्रेंड्स मैं आई हूं घर से बुले रो रिचाप करकर आई हूं क्योंकि इस्टी से हम लोग आएंगे और देखिए आप ट्रेन जिसमें मेरे दि आ रही है वह बहुत जदा धूप रहता है तो जितना सुबही कहीं जाना आना रहेगा उतना अच्छा रहता है क्योंकि बाच्चा सब कभी फिर धूप लगेगा और बहुत जदा गर्मी भी है तो जितना मतलब सुबही सही रहता है जाने आने में और देखिए बहुत जदा भीड़ भी था यहां पर हरी हैं यह लोग उतर गे हैं देखिए मेरे दी उतर गे हैं और दी का जो है छोटा वाला दीदी का बेटा जो है निकलने खो जा लेकिन वह पार नहीं हो पाया उसके सर पर थोड़ा से लग गया वह जो इस्टिल का रेली होता है उसमें और यहां पर में कुछ भी नहीं रेकॉर्ड कर पाई थी और यहां पर देखिए तो पहर का खाना बाद रहा है हम लोग मतलब दीदी का बड़ा बेटा है यहां पर जूला जूल रहा है और यह जूला ना पिछले साल का ही है जब मतलब यह लोग इससे पहले जब आयते तो उस टाइम मतलब मा बना दी थी तो उसी में वह जूल रहा है और यहां पर देखिए दोपर का खाना में खा रहे हूं सिद्धार्थ को सुलाने के बाद आ रहे ही खाने के लिए क्योंकि काफी ज़्यादा जीद भी कर रहा था तो यह देखिए यहां पर मचली का सब्जी बना है और यह लोकी और मुसुद डाल का एक रेसिपी होता है अच्छा सब्जी बना है और आम का चटनी तो फ्रेंस यहा करेंगे नहीं काली चल जाएंगे और यहां तो फिर सब मतलब सबने कहा इसकुटी लेकर चले थोड़ा थोड़ा इसकुटी चला लेंगे और यह देखिए मोसी का बेटी जो है इनको भी भाईया ने एक बार बता दिये इस तरह इस तरह करना तो फास्ट बारी चला रही है लेकिन आराम से बहुत अच्छे से चला लेती है क्योंकि वो भी पढ़ाय करती है और रोज साइकल चलाती है इसकुटी उसे जाती है तो फिर उसके लिए भी मतलब उतना मुस्किल नहीं था इसकुटी चलाना और चला लेती है और यह देखिए मेरा देदिका छोटा वाला बेटा से आप मिलिए इसका जो नाम है इसका नाम है आरब और यह बहुत क्यूट वच्चा है बहुत अच्छा से बोलता है इसका आवाज भी बहुत मीठा है अग्दम धीरे-धीरे से बोलता है और यह देखिए यहां पर बहुत बड़ा एक कुवां है तो यहीं लोग दे देजार कर रहे थे हम लोग और बहुत अच्छा लगा फिल्ट पर भी घर में भी और यह देखिए फिरन्स यह मिलिए यह मिरा दी का बड़ा वला बेटा है और इसका नाम है अरणाब तो वह भी हाइब बलकर चला गया और यह छोटा वला बेटा है देखिए यह भी अर्प पर में भी स्कुटी चला लेती हूं आई हूं तो फिर चला ही लेती हूं मैं उसी दिन चला आई थी क्या जिस दिन में लाच्ट फिरी चला ने का और उसके बाद दिनबाद जैसे मेरे दीवी सिद्ध subiz टे रही है तो काफी जैदा दीवी सिद्ध को प्यार कर रही है दुलाल कर रही है अब देख सकते हैं और बहुत अच्छे से मतलब सिद्धात भी अपने मोसी के साथ बहुत अच्छे से रहता है और मैं क्या बताओं मोसी तो मोसी होती है मतलब बच्चों से बहुत ज़्यादा लगाव होता है मोसी का और यहां पर देखिए मतलब बहुत अच्छा लगता है घर में गर्मी से लग रहा था लेकिन फिल्ड में बहुत अच्छा हुआ चार रहा था भी और यहां पर देखिए मेरा भाया को बच्चे के साथ बच्चा बन गए हैं और अपने दोनों भंजे के साथ खेलने में मतलब खेलना ही पड़ता है जब इस तरह सिच्वियोसन आ जाता है तो तो देखिए यहां प यहां पर देखिए दोनों बच्चे कितना खूस है और छोटा वाला दीजिका जो बेटा है आ रहा रहा हो ना थोड़ा घर में किच-किच्चा कर रहा था क्योंकि अभी वह आया था उसके बाद बुरत नहीं ममा में मतलब अपना घर जाना है इसे करकर को थोड़ा सा रो र रही थी क्योंकि मैं मतलब इसी तरह थोड़ा सा चलाई और कहीं अभी मैं कहां जाओं एकेले और यह देखिए मेरा मौशी के बैटी जो है वह बोरी नहीं थी तुम बैठो तुमको मैं मतलब चढ़ा के चलाती हूं और यह ना एक दिन में इतना अच्छा सी गई थोड़ा चला रही है लेकिन दी थोड़ा डर रही है तो फिर उस तरह करकर दी दो तीन राउंड जो है फिल्ड में चला लेती है अराम से और बहुत अच्छा लगता है बच्चे सब भी बहुत खोसे ममा सब मौसी सब गाया मतलब इसकुटी चला रहे हैं तो और यहां पर आ गयते स साम को और बच्चा को लग गया था भूख तो फिर और नप को खाना था थोड़ा सा मेगी बार बार बोड़ा था मुझे मुझे मेगी बना दो और जैसे की ज्यादा मुझे से लगाव है तो मुझे से बोलता है ज्यादा से ज्यादा मुझे यह खाना है मुझे बना दो क्य दी को भी एक दो बार बोलती है तो दी एक दो बार डाट भी देती है तो उसमें क्या होता ना बच्चा को अच्छा नहीं लगता है और मुझसे मतलब मेरे से उसका बहुत ज्यादा लगाव है और मैं सुनती भी हूं उसके बाद तो फिर में मेगी यहां पर बना देती हूं और जल्दी जल्दी बनाना है क्योंकि साम भी हो गया था रात भी हो गया था तो रात का खाना भी बनाना है और इसे होता है ना गार में अभी भीड है तो जितना लोग उतना काम भी हो जाता है तो फिर सब कोई मतलब माँ है बच्चों तीनों बच्चों के साथ मतलब बाहर म हैं अंगन में और सब कोई है बाती है मतलब बाती होता है जब इतना लोग एक साथ मिलते हैं तो फिर और में मेगी बना दे रही हूं और मेरे जो है सब के लिए चाय बनाई और मैं बहुत सिंपल सा मेगी बना रही हूं क्यों कि अभी जल्दी मतलब रात का खना भी बनाना है तो फिर इसी तेरा जो मेगी में मसला आता है मेगी के अंदर उसी मसला देखकर और थोड़ा से तेल और प्याज बगरा देखे मैं बना रही हूं और मेगी में तो टाइम नहीं लगता है लेकिन फिर भी पांच मिट लागी जाया गया पांच-छे मिनिट और यहां पर देखि और यहां पर क्या है ना जैसे कि तीन मेगी का पेकेट था तो एक में एक का मसला जो निकला था वो में राग दी थी लेकिन यह अड़ना बायार बोर नहीं में मोशी जो है मेगी का टेस्ट खराब हो जाएगा तुम इसे भी दो तो फिर मैं माना कर रही थी तो वह अपने खर कर जो एंदे दे रहा था और यहां परिधी बनने का इनतेजार कर रह रहा है और उससे दिधी डांटी हिंहें तुमके मेरे के समने क्या कर रहा है आविधार तो मेगी बन जाएगा तो मोसी अपने आप ला देगी लेकिन लेकिन बच्चा तो बच्चा है ये माने मतलब ये मेगी दूसरा चीज खाने कुछ बोलते हैं तो फिर पीछे हड़ जाता है लेकिन मेगी दूसरा मतलब बच्चों को मतलब फास्ट फूर्ट जो होत काटब चमट होता है मैंगी खाने वाला मिलाई नहीं तो इनल चमट मुथे उसी से और प्र फिर बाद में खोज दें बहुत सारा है लेकिन कहां मां ममी रखी है और और यहां पर रात का खाना बढ़ रहा है रोटी और सब्जी आलू वेगन का सब्जी जो है बन गया एक सब्जी और एक राजमा का सब्जी बनेगा तो इधार राजमा कुकार में बॉयल हो रहा है और इधार में मेरे दीदी जो है रोटी बेर रही थी और में रोटी सेंक रह तो मतलब दो जोड़ाता पहली नहीं तो बहुत चल्दी से को जाता है कुछ भूझाता भी नहीं है बहन बहन बादे करके हो जाता है रोटी बन जाका दहां और यहां पर बने गा भी राजम light का सबंजी तो राजमा the investing हुआ है और हुआ कम जो है मसाला भून गया था अच्छे से और टामाटर भी दिये थे और यह पर देखिए राजमा जो है इसमें मतलब दे दिये हैं और अच्छा सा मतलब अच्छे से सब्जी बन जाता है और तो फ्रिंद्स इस वीडियो को मैं पेंट करती हूं उमीद करती